Hello everyone, welcome to Khushikidiniya. Khushi की दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपको कभी ये सोच करके हैरानी हुई है कि क्यों कुछ लोग इतनी जल्दी तरक्की हासिल कर लेते हैं और जो मेहनत करते हैं वो पीछे रह जाते हैं? और क्या कभी ये सोच करके हैरान हुए कि आपके कलीग्स को कैसे प्रमोशन मिल गया जबकि प्रमोशन तो आपको मिलना था? अगर ये सवाल आपके हैं तो फिर इनके जवाब और सॉल्यूशंस दोनों ही आपको आज की बुक समरी में मिलने वाली है। तो आज की Audiobook Summary है the rules of work a definitive code for personal success, जिसे लिखा है रिचर्ड टेम्पलर ने। कई सालों तक सक्सेसफुल लोगों को ऑब्जर्व करने के बाद में रिचर्ड टेम्पलर अपनी इस बुक में हमको प्रमोशन से रिलेटेड और वर्क रूल से रिलेटेड जो सवालों के जवाब देंगे। हम सीखेंगे कि कैसे अपनी जॉब में सक्सेस पाने के लिए और ऑफिस में एक्सेप्शनल फोर्स बनने के लिए प्लानिंग की जाए। तो अब वो वक्त नहीं रहा जब हम अपनी मेहनत से सब कुछ हासिल कर सकते हैं और अपने काम में एक्सपर्ट होना ही काफ़ी नहीं है। अब टाइम आ गया है इस गेम में आगे बढ़ने का और प्रमोट होने का। अगर बाकी ऐसा कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं। और इस बुक समरी को पढ़ने के बाद में आप एक ही बात कहने वाले हैं कि अपना टाइम आएगा। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज की book summary the rules of work by Richard. तो एक बार रिचर्ड नाम का एक आदमी था, वो जॉब में प्रमोट होकर के मैनेजर बनने वाला था, लेकिन एक प्रॉब्लम थी। दरअसल उसका एक कॉम्पिटिटर था जिसका नाम था रॉब। रिचर्ड रॉब से ज़्यादा पढ़ा लिखा था और सब लोग उसको पसंद भी करते थे, इसलिए उसे पूरा यकीन था कि इस बार उसकी प्रमोशन पक्की है। लेकिन रिचर्ड उस वक्त हक्का बक्का रह गया जब एक कंसल्टेंट से पूछा गया कि इस बार प्रमोशन किसे मिलने वाली है, तो कंसल्टेंट ने रॉब का नाम लिया और हुआ भी ऐसा ही। रॉब को प्रमोशन मिल गई, भले ही रिचर्ड के हिसाब से वो यूजलेस और अनपॉपुलर था, लेकिन ऐसा क्यों हुआ, रिचर्ड के साथ में ऐसा क्यों हुआ, ये सब एक्सप्लेन करने के लिए ही टेम्पलर ने ये बुक लिखी है, जिसमें आप सीखेंगे कि कैसे प्रमोट हुआ जाए और खुद को और से हट करके बना जाए और कैसे लाइफ में ग्रेट सक्सेस अचीव की जाए। तो आज की इस लर्निंग जर्नी की स्टार्ट करते हैं इस पहले चैप्टर से, वॉक योर टॉक। जब जब आपको कोई टास्क सौंपा जाता है तो ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप उस काम को न सिर्फ अच्छे से समझने की कोशिश करें बल्कि अपने कलीग्स के मुकाबले बेहतर ढंग से उसको पूरा करके दिखाएं। अगर आप चाहते हैं कि ऑफिस में आप दूसरों से बेटर और एफिशिएंट बने तो आपको खुद को सबके नोटिसेबल में नोटिस में लाना होगा। डेली सेम रूटीन फॉलो करना आपके अंदर पैशन और क्रिएटिविटी को मार देता है, इसलिए आपको कुछ अलग करना होगा। जैसे कि आपकी कंपनी आपसे ये एक्सपेक्ट करती है कि रोज़ाना आपको कई सारे प्रोसेस एनालाइज करने होंगे, तो आप अपनी जिम्मेदारी को लिमिट मत रखो। अगर आप ऐसा करते हो तो आप एक रेगुलर एम्प्लॉय बने जाओगे। चाहे आप ये ना कि डिसाइड कर लो कि आपको कंपनी के बाकी लोगों से टास्क प्रोसेस करने हैं तो भी आपके काम को नोटिस नहीं किया जाएगा। लेकिन अपने बॉस को ऑफिस में सबकी productivity कैसे इंप्रूव की जा सकती है उसके बारे में एक रिपोर्ट बना करके देना एक यूनिक स्टेप्स होगा। इस टाइप की रिपोर्ट देना एक स्मार्ट तरीका होता है। इससे यह जाहिर होता है कि आप सिर्फ सैलरी के लिए सैलरी के लिए काम नहीं करते हो, बल्कि आप अपने काम के प्रति और पूरी कंपनी को इम्प्रूव करने के लिए डेडिकेटेड। इस तरह की रिपोर्ट कभी कभार ही सबमिट की जा, जानी चाहिए। अगर आप अपने बॉस को डेली इस टाइप की रिपोर्ट देंगे तो वो इरिटेट हो जाएंगे, उसे लगेगा कि आप उस पर प्रेशर डाल रहे हैं क्योंकि वो कोई एक्शन ले। इसीलिए राइट टाइम पर राइट कंटेंट पिक करके रिपोर्ट बनाने में ही फ़ायदा है।
आपका गोल सिर्फ अपने काम को परफेक्टली अंजाम देना नहीं है, बल्कि आपको उस प्रमोशन के बारे में सोचना है जिसका सपना हर कोई देखते हैं। बाकी एम्प्लॉयज़ की तरह मत बनो जो सिर्फ ऑफिस इसलिए आते हैं कि जल्द से जल्द अपना काम खत्म करके घर वापस चले जाए। ऐसे लोग सिर्फ अब ऑफिस में ऑफिस में पैसेंजर की तरह होते हैं। ना तो ये अपना काम सही ढंग से करते हैं और ना ही मौके का सही फ़ायदा उठाते हैं। ऐसे लोगों के कोई खास गोल्स भी नहीं होते हैं, लेकिन आप इन लोगों में से नहीं हैं। कभी भी बेकार में टाइम वेस्ट मत करो। जल्दी काम पर जाए, काम पूरा करें और अगर आपका काम जल्दी ख़त्म हो गया तो दोपहर में आप कुछ और चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि अपने प्रमोशन के लिए प्लानिंग करना, अपने कॉम्पिटिशन्स को स्टडी करना, कोई रिपोर्ट तैयार करना या कोई कुछ और नहीं तो अपनी कंपनी की हिस्ट्री को ही जानने की कोशिश करो। एक एक्सेप्शनल एम्प्लॉय बनने का दूसरा तरीका है फाइंडिंग अ निच, यानी कि अपनी स्पेशलिटी या फिर खासियत ढूंढना। जब आप रोज़ ऑफिस जाते हो तो आप वहाँ कोई ऐसा एरिया ढूंढने की कोशिश करो जो अभी तक किसी ने नोटिस नहीं किया है। इस एरिया को अपनी स्पेशलिटी बनाने की कोशिश करो। एक स्पेसिफिक नीच पर फोकस करके आप खुद को उसमें एक्सपर्ट तो बना ही लेंगे, साथ ही आपका बॉस भी आपको नोटिस करने लगेगा। हो सकता है कि वो आपके बारे में बाकी सीनियर्स को भी बताए, इससे आपकी प्रमोशन एकदम पक्की हो जाएगी। अब जैसे माइक का ही एग्जाम्पल पढ़ ले हैं पढ़ते हैं। माइक एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एम्प्लॉय है, उसकी स्पेशलिटी है कि वो कस्टमर्स के बारे में सारी नॉलेज रखता है। उनके बच्चों के नाम, वो कहाँ घूमने जाते हैं, उनके बर्थडे कब आती है और उनके इंटरेस्ट क्या क्या है, माइक को सब पता होता है। जब भी किसी को किसी कस्टमर की नॉलेज चाहिए होती है तो वो माइक के पास जाता है। यानी माइक कस्टमर्स की इन्फॉर्मेशन के बारे में चलता फिरता इंसाइक्लोपीडिया है, समझ सकते हो आप। जल्दी ये अफवाह पूरे ऑफिस में फैल गई और बॉस तक भी पहुंच गई। माइक के इस यूनिक एबिलिटी के बारे में सबको पता चल गया था, यानी कि माइक ने अपने लिए प्रमोशन का चांस पक्का कर लिया था। उसने एक ऐसी स्पेशलिटी अपने अंदर में डेवलप की जो किसी ने भी अभी तक नहीं सोचा था। वो ब्रिलियंट तो था ही, साथ ही उसके कंपनी के लिए एक इम्पोर्टेंट एसेट्स भी बनने के लिए काफ़ी मेहनत भी करता था वो। अगर आप प्रमोट होना चाहते तो अपने आपको समय समय पर रिपोर्ट दे, दे करके अलग दिखने की कोशिश करनी चाहिए। इसीलिए आप भी अपना एक यूनिक निश ढूंढिए और उसमें मास्टर बनिए। अगर आप इस चैप्टर को पे सीखे सिखाए गए टिप्स को अप्लाई करेंगे तो आप भी अपनी कंपनी के लिए पावरफुल एसेट्स बन सकते हो। और अब अगले चैप्टर में हम जानेंगे कि know that you are being judged at all time. अपने तैयार होने का जो तरीका और फिर आप कौन आप कौन सी कार यूज करते हैं, ये आपके बारे में काफ़ी कुछ बताता है। इसीलिए अपने अपीयरेंस और आप कैसे दिख रहे हैं, अपने व्यवहार को कंट्रोल करके आप दूसरों के ओपिनियन को कंट्रोल कर सकते हो। आपका काम सिर्फ अच्छा काम करना नहीं है, आपको ये पता होना चाहिए कि आपको अपने हर काम के लिए जज किया जाता है। पहले आपको स्माइल करने की प्रैक्टिस करनी होगी। आपकी स्माइल एकदम जेन्युइन यानी कि दिल से सच्ची होनी चाहिए। आपको ज़्यादा मुंह नहीं खोलना है। आपकी स्माइल रियल लगनी चाहिए, सिर्फ जो सीधा दिल से निकले। अगर आप फेक स्माइल करते तो सामने वाला समझ जाएगा कि आप ज़बरदस्ती स्माइल कर रहे हो। स्माइल करने की प्रैक्टिस करने के लिए आप वीडियोज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। खुद को स्माइल करते हुए रिकॉर्ड करो, अलग अलग तरह की तरह से स्माइल करने की प्रैक्टिस करो जब तक कि आपको एक परफेक्ट स्माइल ना मिल जाए। अच्छी स्माइल के साथ में आपको अपने स्टाइल पर भी ध्यान देना पड़ेगा। आपका ड्रेसिंग सेंस आपकी पर्सनैलिटी को दिखाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लोगों की नज़रों में आने के लिए आप अपने बाल रेड कलर में डाई कर लो, बल्कि आपको एक क्लासी, सिंपल और यूनिक स्टाइल अपनाना पड़ेगा।
आप किसी एक चीज़ को चूज़ करके उसको यूनिक बना सकते हो। जैसे एग्जांपल के लिए कोई महँगा हैंडबैग या फिर खास ब्रांड चूज़ करो। आप कोई एक कलर चूज़ करके उसी कलर की सारी चीज़ें यूज़ करेंगे तो भी आप सबसे अलग दिखेंगे। जैसे ब्लैक कलर को वर्क प्लेस में सबसे क्लासी कलर माना जाता है, लेकिन आपको टाइट कपड़े अवॉइड करने चाहिए क्योंकि इससे इंसान की पर्सनैलिटी थोड़ी सी चीफ लगती है। हमारा मतलब ये है कि कपड़े हमेशा सही, सभी कंफर्टेबल वाले होने चाहिए, ना तो ज़्यादा टाइट ना तो ज़्यादा लूज। जितना हो सके सिंपल और क्लीन टाइप का मेकअप करें। ऑफिस में हैवी ज्वेलरी और एक्सेसरीज ना ही पहने तो अच्छा होगा। अगर आप महँगे कपड़े अफोर्ड नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, कुछ ऐसा चूज़ करिए जो स्टाइलिश और सस्ता हो। अपना यूनिक स्टाइल बनाने के लिए आपको थोड़ा सा टाइम लगे, पर एक बार अगर आपने इसको बना लिया तो आप कंपनी के सबसे प्रेजेंटेबल एम्प्लॉयज़ के तौर पर जाने जाओ। Have a plan, यानी कि आप अपनी कंपनी में कौन से गोल्स अचीव करना चाहते हो। क्या आप सिर्फ कंपनी में टिके हुए रहना चाहते हो या फिर जल्द से जल्द प्रमोशन पाना चाहते हो? आपके चाहे जो भी गोल्स हो, उन गोल्स को अचीव करने के लिए आपको प्लान बनाना होगा। इसमें लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म गोल्स शामिल होने चाहिए। लॉन्ग टर्म गोल्स बॉन्ड का और सिंपल होना चाहिए। इसमें जूनियर से लेकर के सीनियर पोस्ट तक के प्रमोशन से लेकर के एक एग्जीक्यूटिव प्लान बना बनने तक का प्लान शामिल होना चाहिए। शॉर्ट टर्म गोल्स के लिए आप अपनी कंपनी में पहले ध्यान से स्टडीज़ कर लीजिए कंपनी को, जो आपसे पहले प्रमोट हुए हैं उसके बारे में पता करो कि उन्हें प्रमोशन कैसे मिली थी। आपको पहले लॉन्ग टर्म गोल डिसाइड करने चाहिए, फिर शॉर्ट टर्म गोल प्लान करो। आपको एक महीने पहले से ही प्लानिंग स्टार्ट कर देनी होगी। अपने टास्क और उन प्रोजेक्ट को प्रायोरिटी दो जो आपको सबसे पहले पूरे करने होंगे। आपको एक महीने, एक साल और पाँच साल का प्लान बनाना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए इस बुक के ऑथर इन प्लान्स को अलग अलग रखते हैं। वो अपने एक महीने के प्लान को अपने डेस्क पर एक नोटबुक में लिख के रख लेते हैं ताकि वो हमेशा उनकी नज़रों के सामने में रहे। जो टास्क कंप्लीट होते जाते हैं वो काटते जाते हैं। वो इस नोट में वो हर टास्क की एक डेडलाइन भी सेट करके रखते हैं। एक साल के प्लान के लिए ऑथर उसे एक पेपर पर लिख करके दीवार पर टांग देते हैं। इस पेपर में ट्वेल्व बॉक्स बने हुए होते हैं और हर बॉक्स में वो लिखते हैं कि उस महीने वो क्या करना चाहते हैं। इस पेपर पर ऑथर वो लिखते हैं जो वो करना चाहते हैं। इसमें उनकी ड्यूटी शामिल नहीं होती है। अब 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 क्योंकि ऑथर फ्रीलांसर है तो उनका शेड्यूल भी फ्लेक्सिबल है। उनका काम होता है कि अनएक्सपेक्टेड होता है काम, क्योंकि वो हमेशा नए नए क्लाइंट्स ढूंढते हैं। उन कैलेंडर में वो सारे प्रोजेक्ट शामिल होते हैं जो वो अचीव करने की इच्छा रखते हैं और जो काम उनको पूरे करने होते हैं। अपने फाइव ईयर प्लान के लिए ऑथर एक जनरल ओवरव्यू रखना पसंद करते हैं कि अगले पाँच साल में उनका टारगेट क्या है। प्लानिंग का मतलब ये नहीं है कि आपको एक फिक्स्ड लाइफ जीनी होगी, क्योंकि कोई नहीं जानता कि कब क्या हो जाए और ना जाने कब आपको कोई नया प्रोजेक्ट मिल जाए।
इसीलिए हमेशा अपने प्लान को फ्लेक्सिबल और एडजस्ट करने का माइंडसेट रखें और अपने लिए एक गेम प्लान डेवलप करके आप पता कर सकते हैं कि आप अपनी कंपनी और लाइफ में क्या रोल प्ले करना चाहते हैं और फिर उसी के हिसाब से प्लान करते हुए आगे बढ़ो।
गेम प्लान सिर्फ एक गोल नहीं होता, आप किस टाइप के इंसान बनना चाहते हैं ये भी उसमें शामिल होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको अन, अपने अंदर गिविंग नेचर यानी कि देने की मानसिकता भी डेवलप करनी होगी। और आपका गिविंग प्लान कुछ इस तरीके से होगा कि मैं अमीर और उदार बनूंगा। अपने गेम प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए ऑब्जेक्टिव सेट करिए। ऑब्जेक्टिव एक लाइन का सेंटेंस है जिसे आप, जिसमें आपका डेली मिशन शामिल होता है। जैसे मान लीजिए कि आपकी आज कोई मीटिंग है और प्रॉब्लम ये है कि मीटिंग से आपको पसंद नहीं है क्योंकि मीटिंग में आप कभी भी अपना बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हो। आप या तो बेकार के सब्जेक्ट पे बात करने लग जाते हो या फिर यूजलेस डेटा प्रेजेंट कर देते हो और आपका एक कलीग ऐसा है जो हमेशा मीटिंग में बाजी मार ले जाता है, इससे आपको और भी ज़्यादा इन्फीरियर फील होता है। तो ऐसे में आपको एक ऑब्जेक्टिव सेट करना है कि आप जो, आप वही बोलो कि जो मैटर करेगा, यानी जो मीटिंग के लिए काम का टॉपिक होगा। कोई अगर आपको मैनिपुलेट करने की कोशिश करे तो आपको उसको इग्नोर करना होगा। अब आपका काम है इस ऑब्जेक्टिव को फॉलो करना। जो भी ऑब्जेक्टिव आप सेट करो उसके वो आपके गेम प्लान और लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म गोल्स के हिसाब से सेट होना चाहिए। अपनी वर्क लाइफ को ऑर्गेनाइज रखो। एक बार जब आप कोई ड्रीम अचीव करने के लिए अपनी सारी फो, एनर्जी फोकस कर देंगे तो देखना आपका कैसे हर स्टेप्स और भी ज़्यादा प्रोडक्टिव और वैल्यूएबल बन जाएगा। तो प्लान की इंपॉर्टेंस समझने के बाद अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर की ओर। Look after your self. Her company में अलग अलग तरह के लोग होते हैं। कुछ होते हैं जो ईमानदार होते हैं जिस पे आप आंख मूंद करके भरोसा कर सकते हो, और कुछ ऐसे होते हैं जो जिनको अवॉइड करना ही बेहतर होता है क्योंकि ऐसे लोग सबसे जलते हैं, धोखा देते हैं। ऐसे लोग खतरनाक होते हैं। वो हमेशा इसी ताक में रहते हैं कि आपको गिरा करके खुद आपकी जगह ले सके। खुद को बचाने के लिए आपको कुछ रूल्स भी फॉलो करने होंगे। पहले अपनी कंपनी का मॉरल और मिशन क्या है वो समझो। क्या आपकी कंपनी दूसरों की हेल्प करती है? आप अपनी कंपनी में कौन सा रोल प्ले करने का सोच रहे हो? क्या आप लोगों को हेल्प करते हो या उनको हर्ट करते हो? क्या आपकी कंपनी कुछ गलत काम कर रही है? अगर ऐसा है तो आपको डिसाइड करना होगा कि आपको यहाँ काम करते रहना है, आपको जॉब छोड़ना है। एक और चीज़ जो आप कर सकते हो, अपनी कंपनी के स्टैंडर्ड को अंदर से चेंज करने की कोशिश करो। शायद आप अपने बॉस को इन्फ्लुएंस कर सको कि वो बदलाव का माहौल लेकर के आए। लेकिन आप जज कैसे करोगे कि क्या अच्छा है क्या बुरा है? आप ऐसा पर्सनल स्टैंडर्ड सेट करके कर सकते हो। ऑथर एक्सप्लेन करते हैं कि वो चैन की नींद इसीलिए सो पाते हैं क्योंकि उनकी कॉन्शियसनेस हमेशा क्लियर है। वो कभी किसी का बुरा बुरा नहीं सोचते हैं। उनके पर्सनल स्टैंडर्ड्स है कि वो अपने सपनों को पूरा करने के लिए दूसरों को कभी हर्ट नहीं करेंगे और वो कोई मोरल कोड या फिर लॉक तोड़े बिना काम करेंगे। उनका गोल है सोसाइटी में अपनी तरफ से कुछ ना कुछ योगदान देना। ऑथर अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि उनकी अच्छी रेपुटेशन बनी रहे, उनके प्रायोरिटी लिस्ट में अपनी फैमिली का ध्यान रखना सबसे टॉप पर रहे। बेशक वो इतने सक्सेसफुल हो, लेकिन फिर भी ऑथर का मानना है कि उन्हें अपनी स्किल्स और नॉलेज दूसरों के साथ बगैर किसी लालच के शेयर करनी चाहिए। ऑथर की तरह आपको भी अपने पर्सनल स्टैंडर्ड्स लिखने चाहिए और उनको ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करने की कोशिश करनी चाहिए। आपके प्राइमरी स्टैंडर्ड में एक चीज़ ज़रूर होनी चाहिए और वो ये है कि आपको कभी झूठ नहीं बोलना है, चाहे कुछ भी हो जाए, हमेशा सच बोलो और सच का साथ दो। एक ईमानदार इंसान के तौर पर जब आपकी पहचान बनेगी तो हर कोई आप पे भरोसा करेगा।
आपका सच बोलना आपकी कंपनी को कोई प्रॉब्लम से बचा सकता है। यकीन मानो आपको कभी भी गिल्ट की फीलिंग नहीं आएगी। कई बार एक छोटा सा झूठ भी इंसान को किसी कानूनी कार्रवाई में फंसा सकता है। एक इकलौता केस जहां आप डिटेल्स ऐड कर सकते हो वो है आपका रेज्यूमे, जहां आप कुछ एक्साइटिंग फैक्ट्स ऐड कर सकते हो या फिर बढ़ा चढ़ा करके अपने बारे में लिख सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए ऑथर ने जब अपनी बुक पब्लिशर को दी थी तो उन्होंने ये नहीं कहा था कि ये बुक एवरेज है, बल्कि ये कहा कि अब तक उनकी लिखी हुई बेस्ट बुक है और ये हाथों हाथ बिक जाएगी। क्या ऑथर को पहले से पता था कि उनकी बुक खूब बिकेगी? नहीं, लेकिन उन्होंने झूठ भी नहीं कहा था क्योंकि उनको पूरी उम्मीद और विश्वास था कि ऐसा ही होगा। एक्ट वन स्टेप्स एक्ट, यानी कि पहले के चैप्टर में हमने इस बात पे फोकस किया कि आपका अपनी जॉब पे मेन गोल आगे बढ़ना और तरक्की करना है, यानी कि प्रमोशन पाना है। सिर्फ मंथली पैकेज के लिए काम करना आपकी लाइफ का गोल नहीं होना चाहिए, बल्कि आपको सक्सेस की ऊंचाइयों को छूना है। अगर आप ऐसे एक्ट करोगे जैसे कि आप प्रमोट हो चुके हो तो आपके प्रमोशन के चांस बहुत जल्दी बढ़ेंगे। अपना पार्ट प्ले करने के लिए आपको अपनी ड्रेसिंग सेंस, अपनी कम्युनिकेशन, अपने एक्ट करने का तरीका सब चेंज करना होगा। अगर आपका गोल मैनेजर बनना है तो अपनी कंपनी के करंट मैनेजर को देखो, उनका स्टाइल, उनका ड्रेसिंग सेंस वगैरह वगैरह सब कुछ ऑब्जर्व करो और फॉलो करने की कोशिश करो। ऑथर जब एक असिस्टेंट मैनेजर थे तो वो सिर्फ ऐसे कपड़े पहनते थे जो उनके पोजीशन के हिसाब से सूट करता था, लेकिन जब उन्होंने मैनेजर बनने का गोल सेट किया तो उन्होंने अपने वार्डरोब भी बदला और अलग-अलग तरह के कपड़े पहनने लगे। उनका मैनेजर बनने का सपना पूरा हुआ और उनको जल्द ही प्रमोशन मिल गया। दरअसल हर जॉब का क्लोथिंग स्टाइल भी डिफरेंट होता है। ऑथर ने कई लोगों के इंटरव्यू लिए हैं, उनको कई लोगों को देख करके बड़ी हैरानी होती थी जो बिना पॉलिश किए हुए जूते या फिर बिना प्रेस किए हुए कपड़े पहन करके इंटरव्यू देने पहुंच जाते थे। कई लोगों का तो हेयर स्टाइल भी उस जॉब से मैच नहीं करता जिस जॉब के लिए वो इंटरव्यू आने दिए देने के लिए जाते हैं। उस पर भी हमको ध्यान देना चाहिए, अपने कम्युनिकेशंस पे भी हमको ध्यान देना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए अपने बॉस की जॉब पर नज़र गड़ाए तो उनको करीब से ऑब्जर्व करिए, वो कैसे एक्ट करते हैं, कैसे बात करते हैं, किस ये सब हमको ध्यान देना पड़ेगा। जैसे कि एक आम रेगुलर एम्प्लॉय बातचीत बातचीत के दौरान मैं मेरा जैसे सब ज़्यादा यूज करता है क्योंकि उसको सिर्फ अपनी परवाह होती है, लेकिन बॉस हमेशा हम कह करके बात करता है क्योंकि वो हमेशा सबको साथ लेकर के चलता है और अपने नीचे काम करने वाले लोगों के लिए एक जिम्मेदारी फील करता है। अपनी बातचीत का तरीका बदल करके आप फालतू की गॉसिप, बात बात पर कसम खाना या फिर टीवी शो जैसे यूजलेस टॉपिक पर बात करने से बचे रहेंगे। फाइनली आपको अपने एक्ट करने यानी कि व्यवहार करने का तरीका भी चेंज करना होगा। ऑब्जर्व करो कि आपका बॉस रूम में कैसे एंटर करता है, कैसे ऑफिस में यहाँ से वहाँ जाते हैं, यहाँ तक कि फ़ोन कॉल कैसे अटेंड करते हैं, ये सब आपको नोटिस करना चाहिए। आपको उनका स्टाइल कॉपी करके एक लीडर की तरह एक्ट कर सकते हैं। इससे आपको अपने अंदर और ज़्यादा कॉन्फिडेंट आएगा और मैच्योर होने की फीलिंग आएगी। बाकी एम्प्लॉय के मुकाबले आपको एक स्टेप आगे रहना होगा, तभी आप अपने कॉम्पिटिटर्स से आगे निकल सकते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है हैंडल the opposition. अब टाइम आ है आपके कंपटीशन के बारे में बात करने का। आपके प्रमोशन पाने के लिए लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म गोल सेट कर लिए हैं, लेकिन अभी भी एक प्रॉब्लम है, बाकी कैंडिडेट भी प्रमोशन पाने का सपना देख रहे होते हैं। तो ऐसे में आप अलग कैसे दिखेंगे और कैसे साबित करेंगे कि आप ही प्रमोशन डिजर्व करते हैं?
आपका मुकाबला दो टाइप के कैंडिडेट से होता है, ये है इंटरनल और एक्सटर्नल कैंडिडेट। फ़र्स्ट स्टेप है इंटरनल कैंडिडेट को एलिमिनेट करना, जो कि हमारे कलीग्स हैं। ये वो लोग हैं जिन्हें आप बहुत अच्छे से जानते हैं, क्योंकि आप लंबे समय से इनके साथ में रहते हैं, इसलिए ज़ाहिर है कि आपको उनकी कमियाँ खूबियाँ सब पता रहती है। ऑथर पहले अमेरिकन एक्सप्रेस के लिए काम किया करते थे। उनको सुपरवाइजर के पोस्ट पर प्रमोट होने का चांस मिला, लेकिन उनके सामने कॉम्पिटिशन था। उन्होंने पहले उन सारे कलीग्स को पहचाना जो इस पोस्ट के लिए पोटेंशियल कैंडिडेट थे। फिर उन्होंने सबसे ये जानने की कोशिश की कि वो प्रमोट होना चाहते हैं या नहीं। फिर ऑथर ने उनको अपनी लिस्ट में से एलिमिनेट करना स्टार्ट कर दिया और लास्ट में उनके लिस्ट में कोई भी बाकी नहीं रहा। तभी सिक्योरिटी डिपार्टमेंट में से एक नया कैंडिडेट उभरा। अब क्योंकि ऑथर उस, उसको लिस्ट में शामिल करना भूल गए थे तो उस कैंडिडेट को प्रमोशन मिल गया। एक्सटर्नल कैंडिडेट्स थोड़े ट्रिकी होते हैं क्योंकि वो एक्सटर्नल यानी कि बाहरी सोर्स से आते हैं, तो आपको पहले से पता नहीं होता कि कौन कौन अप्लाई करने वाले हैं। हालाँकि आप ये पता कर सकते हैं कि आपकी कंपनी उनसे बेहतर क्यों ढूंढ रही है, तो आप अपने भरोसेमंद सोर्सेज की वजह से उन कैंडिडेट्स के नाम की लिस्ट हासिल कर सकते हैं। अपने कंपटीशन के बारे में स्टडी करो, इससे आपको उनको एलिमिनेट करने के लिए ईजी होगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए ये जानने की कोशिश करो कि आपकी कंपनी को किस तरह के कैंडिडेट चाहिए है। फिर ये देखो कि हर कैंडिडेट की क्या खासियत है, या तो आप भी उन तक पहुंचो या फिर आगे बढ़ जाओ। लेकिन ध्यान रखो, आप चाहे कुछ भी करो पर कभी दूसरे कैंडिडेट के साथ में धोखा करने की कोशिश मत करना। ना तो पीठ पीछे उनकी बुराई करो और ना ही उनके बारे में अफवाह फैलाओ। दूसरे कैंडिडेट्स की जासूसी करवाना, उन पर नज़र रखना, ये सब भी आपको अवॉइड करना चाहिए। अपनी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन कभी भी किसी कैंडिडेट्स के सामने में शेयर मत करना, वरना आपके सक्सेस के चांस कम हो जाएँगे। याद रखिए, कुछ ऐसे पर्सनल स्टैंडर्ड्स होते हैं जो आपको वर्क प्लेस में फॉलो करने चाहिए होते हैं, जैसे कि ईमानदारी के साथ में अपना काम करो, ऑफिस में सबसे बना करके रखो, जहाँ तक हो सके ये कोशिश करो कि सबको आप, सब आपको पसंद करें। ज़्यादातर प्रमोशन उन्हीं लोगों को मिलता है जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। आपको अपनी काबिलियत दिखाने के मौके ढूँढने होंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए,
अगर ऑफिस में कोई क्राइसिस आती है तो कैसे आप उस सिचुएशंस को संभालते हो। यहाँ आपको अपने ब्रिलियंट ट्रबल शूटिंग्स और अपने अपने स्किल्स को, कॉन्फिडेंस को दिखाते हुए प्रॉब्लम को हैंडल करना है। आपका बॉस ऐसा पोटेंशियल कैंडिडेट ढूंढ रहा है जिस पे उसको भरोसा हो कि वो किसी भी प्रॉब्लम को हैंडल कर लेगा। अगर उसे लगेगा कि वो आपको भरोसा कर सकता है तो यकीन मानिए आपके प्रमोशन के चांस एकदम पक्के हो जाएँगे। इसके बाद आता है next chapter which is if you can't say anything nice then set up. पहले वाले चैप्टर्स में हमने मेंशन किया कि आपको आपकी हर बात के लिए जज किया जाता है, इसीलिए हमेशा पॉजिटिव स्टेटमेंट दो। ना तो कभी फालतू की गॉसिप करो और ना ही किसी का मजाक उड़ाओ। जब तक आप काम कर रहे हैं आपको नाकाबिल, स्टूपिड और आलसी लोग मिलते रहेंगे। कोई मैनेजर या बॉस बन गया तो इसका मतलब ये नहीं कि वो परफेक्ट है। आपको हर वक्त शिकायत करने से भी बचना होगा।
जब आप शिकायत करते हैं तो आप अपने बारे में नेगेटिव इमेज बना लेते हैं और फिर गॉसिप तो सिर्फ टाइम की बर्बादी है और कुछ भी नहीं। इसके अलावा हर वक्त दूसरों की बुराई करना और उनका मजाक उड़ाना भी आपकी रेपुटेशन को ख़राब कर सकता है। अगर आपको प्रमोशन चाहिए तो सबसे पहले अपनी रेपुटेशन पर ध्यान दो। कभी किसी को खुद पर उंगली उठाने का मौका मत दो। शिकायत करने के बजाय प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने की सोचो। एक या दो हफ्ते तक किसी अप्रोच को फॉलो करके देखो, आपको बहुत बड़ा चेंज आएगा नज़र। जैसे मान लो कि आपके ऑफिस में एक बुरा एम्प्लॉय है एडम। एडम ने सबकी नाक पे दम कर रखा है, हर कोई उससे परेशान है, वो बेहद रूड है, कभी अपना काम ढंग से नहीं करता है और इसके बावजूद वो दूसरों को उंगली उठाते रहता है। अपनी जिम्मेदारियों को दूसरों के सर मरना एडम की रोज की आदत बन गई है। अब ऐसे सिचुएशन में लोगों का नॉर्मल रिएक्शन होगा कि एडम जब भी आसपास ना हो तो उसकी बुराई की जाए, क्योंकि हर कोई उससे खफा है। इसीलिए जब भी मौका मिलता है तो एडम के कलीग्स उस पर उसके उसकी जम के बुराई कर देते हैं। लेकिन आपको बाकियों से अलग अप्रोच रखनी है। बेशक एडम की हरकतें से आप भी नाराज हो, पर आपको अपना गुस्सा कंट्रोल में रखना होगा और पॉजिटिव बने रहना होगा। अपनी लाख बुराइयों के बावजूद आखिर एडम एक इंसान ही तो है जिसे जिसे लोगों की बातों का बुरा लग सकता है और पीठ पीछे उसकी बुराई करने पे आप असल में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर रहे हो, बल्कि एक बुरा एग्जाम्पल ही सेट कर रहे हो। तो याद रहे, आपकी रेपुटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका बॉस किसी ऐसे इंसान को तो बिल्कुल प्रमोट नहीं करना चाहता जो हर वक्त गॉसिप करता रहता है। जो लोग ज़्यादा गॉसिप करते हैं उनके बॉस और कलीग्स उस पर ज़रा भी भरोसा नहीं करते हैं। अगर आपको भी दूसरों के पीठ पीछे बुराई करने की आदत है तो इसको बदलना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन अगर आप कोशिश करते रहोगे तो ये आदत एक नई एक न एक दिन ज़रूर छूट जाएगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए एडम की बुराई करने के बजाय आप उसके लिए खड़े हो सकते हो। अपने कलीग से कहिए कि उसके पीठ पीछे उसकी बुराई करना अच्छी आदत नहीं है। अपने कलीग्स को सिखाइए कि शिकायत करने से अच्छा है कि वो प्रॉब्लम को सोल्व सॉल्व करने की कोशिश करे। आप चाहे तो इस बारे में एडम से डायरेक्टली और रेस्पेक्ट से बातें कर सकते हैं। इसके अलावा आप एडम के बारे में कुछ अच्छा भी तो बोल सकते हो, जैसे कि एडम एक लाजवाब कॉफ़ी बनाता है, वो बेहद मजाक किया है, सबको हंसाता रहता है और उससे शिकायती कस्टमर्स को कैसे हैंडल करना है वो अच्छे से पता है। जब आपके कलीग्स नोटिस करेंगे कि आप एडम के फेवर में खड़े तो उनको यकीन हो जाएगा कि अगर आप कल बॉस या मैनेजर बनते हैं तो उनको भी हमेशा सपोर्ट करते रहेंगे। नेक्स्ट चैप्टर है ब्लेंड इन। हम पहले स्टैंड आउट यानी कि औरों से हट करके बनने की चर्चा की थी। स्टैंड आउट का ये मतलब नहीं है कि आपको औरों से अलग थलग रहना है या या ऐसा दिखना है कि आप उनसे बेटर हो, बल्कि आपको यह सीखना है कि आप आप अपने ऑफिस की रेगुलर लाइफ में भी एक्सेप्शनल यानी कि हट करके कैसे बन सकते हो। अपनी कंपनी के कल्चर को स्टडी करके और समझ करके आपको उसे अपनाना है, जिससे कि आप उसी एकाएक पार्ट बन जाओ। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर ऑफिस में हर कोई टेनिस खेलता है तो आप भी उन्हें ज्वाइन कर लो। बेशक आपको टेनिस पसंद ना हो तो भी ऐसे बिहेव करो जैसे आपको ये गेम अच्छा लगता है, ताकि आप भी कंपनी के सोशल लाइफ का पार्ट बन सको। नेक्स्ट अप्रोच है अपने ऑफिस की लैंग्वेज में बात करना। जैसे अगर आप किसी टेक्निकल एंटरप्राइज में काम करते हो तो आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा कि आप गीकी गीकी लैंग्वेज में काम बात करो। चाहे आपको ये सब टर्म्स पसंद हो या फिर ना आता हो तो भी आपको उसको सीखना और अपनाना पड़ेगा।
ऑथर को एक बार इटालियन बॉस के अंडर काम करने का मौका मिला और ऑथर ने नोटिस किया कि बॉस को फ्लुएंट इंग्लिश नहीं आती, इसलिए वो बोलते वक्त काफ़ी गलतियाँ करता था। जैसे कि कस्टमर्स या क्लाइंट बोलने के बजाय इटालियन बॉस ने खुद से नया वर्ड इन्वेंट कर लिया था, क्लाइंटर्स। यानी कि अब ज़ाहिर सी बात है कि इंग्लिश डिक्शनरी में ऐसा कोई वर्ड है ही नहीं, और होगा भी कैसे, क्योंकि ये तो बॉस ने खुद इन्वेंट किया था ना। ऑथर और उनके कलीग समझ जाते थे कि बॉस क्या बोलना चाहते थे, पर बॉस को कोई टोकता नहीं था कि वो गलत वर्ड बोल रहे हैं। उल्टा सबने देखा देखी यही वर्ड्स यूज़ करना स्टार्ट कर दिया था। आप भी अपनी कंपनी और कलीग्स के कल्चर को समझ करके उन्हीं के लैंग्वेज में बात करने के टीम करके टीम का पार्ट बन सकते हो। फिर देखिए आपको हर कोई पसंद करने लगेगा। अगर प्रमोशन ही आपका गोल है तो सबका चहीता बनना भी एक प्लस पॉइंट होता है। घुलने मिलने का एक और तरीका है अपने बॉस को कॉम्प्लीमेंट देना। ऑफिस में कई कलीग्स इस मौके का वेट करते हैं कि कब बॉस बाहर जाए और वो उनकी बुराई करे, लेकिन आपको इस चीज़ को अवॉइड करना होगा। हमेशा अपने बॉस की पॉजिटिव क्वालिटीज़ की तारीफ करनी होगी। जैसे मान लो कि आपका बॉस स्टूपिड है और उसको अपने बिजनेस की कोई नॉलेज नहीं है, तो आप उसे सिखाने की कोशिश मत करो कि बिजनेस कैसे चलाना है। यह आपका काम नहीं है। आपका काम है उसका साथ देना, उसकी हेल्प करना, चाहे कुछ भी हो जाए। जैसे कि आप ये बोल सकते हो कि आपके बॉस आपको और ज़्यादा हार्डवर्क करने के लिए मोटिवेट कर मोटिवेट करते हैं। आप अपने बॉस की ड्रेसिंग सेंस और खुद को प्रेजेंट करने के तरीकों की तारीफ कर सकते हो। बॉस के प्रति लॉयल रह करके, चाहे वो यहाँ वहाँ मौजूद हो या नहीं, आप ये साबित कर सकते हो कि आप कितने भरोसेमंद हो। अपनी कंपनी के सोशल प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए आप कंपनी के कल्चर में घुल मिल सकते हो। जैसे मान लो कि कंपनी में कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स है, जैसे कार पार्किंग कहाँ हो रही है, स्टाफ डिनर के लिए किसे इनवाइट करना है, या फिर बर्थडे में आपको कितना गिफ्ट देना है, वगैरह वगैरह। ऑथर एक बार ऐसे कंपनी में काम करते थे जहाँ कुछ अजीब से रूल्स थे। इस कंपनी का स्ट्रिक्ट रूल था कि वर्क डेज के दौरान ड्रिंकिंग अलाउड नहीं थी, यानी वर्किंग डेज में एम्प्लॉयज़ को वाइन या बियर पीने की परमिशन नहीं दी जाती थी, मतलब अल्कोहल वाली हर चीज़ मना थी। अब क्योंकि ऑथर हार्डकोर ड्रिंकर तो थे नहीं, तो उनको इस रूल से कोई खास प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन वो हमेशा सवाल उठाते थे कि आखिर ये रूल एम्प्लॉयज़ पर क्यों थोपा जा रहा है। फिर उनको असली बात पता चली। असल में कंपनी में पहले एक फाइनेंस मैनेजर काम करता था जो ऑफिस में बैठ करके दिन में खूब शराब पीता था। सबको लगता था कि वो दोपहर में अपने ऑफिस में सो रहा है। बाद में पता चला कि वो चोरी छुपे कंपनी का पैसा अपने अकाउंट में डाल रहा था और तब से कंपनी में नो ड्रिंकिंग रूल्स लागू हो गया। अगर आपकी कंपनी क्लियरली मेंशन नहीं करती कि आपको कौन से सोशल प्रोटोकॉल फॉलो करने चाहिए, तो आपको दूसरों से पूछ करके समझ लेना चाहिए। इस चैप्टर में जो स्टेप्स बताए गए हैं उनको फॉलो करके हम भी टीम वर्क का पार्ट बन सकते हैं। हर कोई हमको लाइक करने लगेंगे, हम पर भरोसा करेंगे और बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए हमारा नाम रिकमेंड भी करेंगे। कल्टीवेट डिप्लोमेसी। डिप्लोमेसी जैसी जो कूटनीति भी कहा जा कहा जाता है कि एक ऐसा आर्ट माना जाता है इसे जहां आप अलग थलग सिचुएशन या फिर प्रॉब्लम्स को बिना लड़ाई झगड़े के बड़े आराम से हैंडल कर लेते हैं।
एक डिप्लोमेट इंसान कभी लड़ाई नहीं करता है और ना ही कभी हाय तोबा मचाता है, बल्कि उसकी बातें लॉजिक और विजडम से भरी होती है। मान लो कि आपकी कंपनी के चेयरमैन ने एक मीटिंग बुलाई है। मीटिंग के दौरान अचानक से बहस छिड़ जाती है और हर कोई हर किसी से लड़ रहा होता है। चेयरमैन की बातें कोई नहीं सुनता और सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है। आप देखते हैं कि आपके कलीग स्टीव और रेचल इस बात पर लड़ रहे हैं कि कौन सही है कि कौन गलत है। दोनों सिर्फ अपना पॉइंट प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं, कोई दूसरे की बात सुन ही नहीं रहा है। अब आप इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करोगे? आप उनके सामने कुछ सवाल रख सकते हो, जैसे कि स्टीव से पूछो कि उसको क्यों लगता है कि उसका ओपिनियन ही सही है। अगर रेचल बीच में दखल देते तो उसको दो मिनट के लिए चुप रहने के लिए कह दो। उसे कहो कि पहले स्टीव की बात पूरी हो जाने दो। उसके बाद रेचल से पूछो कि उसको क्या गलत लगता है, उसे भी अपनी बात कहने का पूरा मौका दो। तो समझा आपने? आपने वो कर दिखाया जो आपका बॉस भी नहीं कर पाया था। अब सबकी नज़रों में आपकी रिस्पेक्ट और भी बढ़ जाएगी। सब लोग आपकी डिप्लोमेसी की तारीफ करेंगे, यानी कि आप सबकी नज़रों में एक समझदार और जिम्मेदार कैंडिडेट बन गए जो प्रमोशन डिजर्व करते हैं। आप चाहे जो भी करो पर किसी की साइड मत लो। अगर स्टीव आपका फ्रेंड है तो भी आपको उसकी बातों को फेवर नहीं करना है। आपका बिहेवियर एकदम ऑब्जेक्टिव यानी कि फैक्ट्स पर बेस्ड होना चाहिए। अगर आप एक की साइड लोगे तो दूसरा आप पे भरोसा नहीं करेगा, उस तरीके से आप भी प्रॉब्लम का हिस्सा बन के रह जाओगे। इसीलिए डिप्लोमेसी दिखाते हुए खुद भी शांत रहो और बाकियों को भी शांत रहने की कोशिश करो। याद रखिए, आपको लड़ाई का हिस्सा नहीं बनना है बल्कि बहस को सुलझाना है। और अब वक्त है कंक्लूजन का। सबसे पहले तो हमने ये सीखा कि सिर्फ अपनी जॉब करना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि आपका गोल सबसे हट करके कुछ अलग करने का होना चाहिए। जैसे कभी कभार रिपोर्ट बना करके किसी निच में माहिर हो करके। सेकंड, हमने सीखा कि आपका अपीयरेंस काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। आपके चेहरे पर एक अट्रैक्टिव स्माइल आपको लोगों की नज़रों में भरोसेमंद बना सकती है। अपना एक यूनिक स्टाइल रख करके भी आप अलग दिख सकते हैं। थर्ड, हमने सीखा कि अपनी वर्क लाइफ के लिए एक गेम प्लान कैसे डिजाइन किया जाए। इस प्लान में लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म गोल्स होने चाहिए। जो टास्क आपको पूरा करना है उसके लिए आपको सिंपल ऑब्जेक्टिव सेट करने होंगे। फोर्थ, हमने सीखा कि अपनी जॉब करते हुए खुद का ख्याल कैसे रखें। हमने सीखा कि कैसे हम अपने पर्सनल स्टैंडर्ड सेट करके अपनी सच्चाई के साथ में जीत सकते हैं। फिफ्थ, हमने सीखा कि सिर्फ गोल सेट करने से काम नहीं चलेगा। आपको ये सीखना होगा कि अपने कॉम्पिटिटर्स से एक कदम आगे कैसे रहा जाए। अगर आपको प्रमोशन चाहिए तो आपको अपनी ड्रेसिंग सेंस, बातचीत और एक्ट करने के तरीकों में बदलाव लाना होगा। हमेशा अपने कंपटीशन को स्टडी करो, चाहे वो एक्सटर्नल कॉम्पिटिटर्स हो या फिर इंटरनल कॉम्पिटिटर्स। पहले उनकी ताकत और कमजोरियों पर गौर करो और उसके बाद ही सोच समझ करके कदम उठाओ। आपने ये भी सीखा कि अपनी कंपनी में घुलना मिलना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। आपको अपनी कंपनी के कल्चर को समझना होगा, उन्हीं के लैंग्वेज में बात करने का तरीका सीखना होगा और ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप अपने बॉस या सीनियर्स को कॉम्प्लीमेंट देते रहे। और लास्ट में अगर आप चाहते हैं कि ऑफिस में सब आपके रेस्पेक्ट करें, आपके कलीग्स, यहाँ तक कि आपके बॉस भी, तो आपको समझदार और डिप्लोमेटिक बनना पड़ेगा। और अब आपको पता चल गया कि एक्सेप्शनल एम्प्लॉय बनने के लिए आपको क्या करना है। और आप चाहे तो अभी आप मैनेजर, सीनियर एग्जीक्यूटिव या फिर किसी एक दिन सीईओ भी बन सकते हो। बस आपको वो याद रखना है जो कुछ आपने इस समरी से सीखा है।
इसीलिए आप कभी भी एवरेज होने पर खुद को लिमिट मत करो, बल्कि आपका गोल होना चाहिए कि एक्सीलेंस तक पहुंचना और एक दिन आप टॉप तक ज़रूर पहुंचोगे। तो आज की यह book summary the rules for work सारे कंक्लूजन क्लियर कर देती है, सारे अंडरस्टैंडिंग हमारे सामने रख देती है जिसकी हमको ज़रूरत है अगर हम अपनी जॉब में अपने वर्क प्लेस पर ग्रो करना चाहते हैं तो।
दोस्तों, ये उम्मीद करती हूँ कि ये AudioBookSummary आपको बहुत पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन पे आपके फीडबैक के द्वारा आप यहाँ पे कैसी लगी आपको ये समरी वो बता सकते हैं, या फिर अगली समरी आपको कोई सुननी है तो वो भी बता सकते हैं। Thank you for listening this audio. Thank you so much.